नमस्कार देवी और देवताओं, मैं जीत आपका स्वागत करता हूं आपके अपने ही चैनल computer Baba पर। angular के अंदर हम लोग देख रहे थे कि कैसे Attribute Directive को क्रिएट कर सकते हैं। पिछली कुछ वीडियोस में हमने देखा कि इनपुट कैसे पास कर सकते हैं हम लोग, आउटपुट कैसे ले सकते हैं Attribute Directive से। आज की इस वीडियो में हम लोग देखने जा रहे हैं कि जब हमें Directive की कुछ प्रॉपर्टीज़ को एक्सेस करना हो टेम्पलेट के अंदर और कुछ methods को अगर एक्सेस करना हो या कॉल करना हो टेम्पलेट के अंदर ही, तो वो हम लोग कैसे कर सकते हैं। और इस चीज़ को अचीव हम लोग किसके थ्रू करते हैं, एक प्रॉपर्टी के थ्रू जिसका नाम होता है exportAs प्रॉपर्टी। ये वाला जो कंटेंट है काफ़ी रेयर कंटेंट है और काफ़ी अंडररेटेड टॉपिक है, लेकिन इतना ज़्यादा यूजफुल है कि बहुत जगह आपकी मदद करता है। तो अपने ज्ञान की वृद्धि के लिए इस वीडियो को जरूर आप देखना। हमने इनपुट बॉक्स लिया हुआ था और फाइल इनपुट Directive लगाया हुआ था। इवेंट्स को हम लोग लिसन भी कर रहे थे और दो प्रॉपर्टीज़ को हम लोग सेट भी कर रहे थे। देखिए यहाँ पे अब हमें अचीव क्या करनी है, दो चीज़ें अचीव करनी है। पहली चीज़ तो अचीव ये करनी है कि अगर मेरे पास इमेज है तभी मैं उसका प्रीव्यू दिखाऊंगा, अगर इमेज नहीं है तो मैं उसका नेम दिखाऊंगा। ठीक है जी। और ये चीज़ कैसे पॉसिबल हो पाएगी, तो आपको पता है फाइल इनपुट Directive में हमारे पास इस इमेज नाम से क्या है, ये एक प्रॉपर्टी है। अगर मैं इसको एक्सेस कर लूँ इस Directive की इस प्रॉपर्टी को, तो मैं यहाँ पे उस तरह का क्या कर सकता हूँ, यूआई में दिखा सकता हूँ कि इमेज है तो इमेज दिखाओ, अदरवाइज नेम दिखाओ। दूसरी चीज़ जो हमें अचीव करनी है इसमें, वो क्या करना है, चेंज और रिमूव के दो बटन लगाने हैं। डेमो ऐप दिखाता हूँ। डेमो ऐप में हमारे पास क्या है कि जैसे ही मैं चूज करता हूँ किसी फाइल को, तो इनपुट बॉक्स जो हाइड हो जा रहा है, ये प्रीव्यू दिख जा रहा है, तो उसको दोबारा अगर मैं करना चाहूँ तो नहीं कर सकता हूँ। तो उसके लिए चेंज बटन है कि चेंज पे क्लिक किया तो ट्रिगर हो जाता है हमारे पास, और फिर मैं यहाँ पे फाइल सिलेक्ट कर सकता हूँ दूसरी। रिमूव वाले क्या फंक्शनैलिटी की, वो सारी डेटा को क्लीन कर देता है, वापस से हमें फिर से चूज फाइल का यहाँ पे दिखाई देने लगता है। क्लीन वाली जो फंक्शनैलिटी रिमूव वाली, वो पहले ही हमने लिखी हुई थी। क्लीन वाला जो हमारा ये था इनपुट Directive के अंदर फंक्शन ये लिखा हुआ था कि जब इनवैलिड होती थी फाइल तो हम इसको कॉल करते थे, तो इसी को ट्रिगर करना है हमें। अब बात यह है कि जो ये वाला फंक्शन है और ये इस इमेज वाली जो चीज़ है, ये दोनों की दोनों इसकी प्रॉपर्टीज़ हैं, और ये क्लास की जो प्रॉपर्टीज़ हैं वो एच टी एम एल की टेम्पलेट में हम लोग कैसे एक्सेस करें, कोई ऑप्शन ही नहीं एक्सेस करने का। हाँ, इसको एक्सपोर्ट तो हमने किया हुआ है, तो यहाँ पर मैं कंपोनेंट डॉट टी एस में आके उसको इंपोर्ट करके देन किसी वे से उसको क्या कर सकता हूँ, एक्सेस कर सकता हूँ। लेकिन ये तो क्लास है, और इस क्लास को हम लोग कैसे यूज़ करें, टेम्पलेट के अंदर कैसे यूज़ करें इस चीज़ को, Directive को। तो यहीं पे exportAs नाम की प्रॉपर्टी हमारे पास काम में आती है। क्या करेंगे हम लोग, ये सिलेक्टर जो है इसके बिल्कुल नीचे मैं लूँगा exportAs। अभी exportAs हम लोग क्या कह रहे हैं कि देखिए ये वाला जो Directive है इसको मैं फाइल इनपुट के नाम से एक्सपोर्ट करना चाहता हूँ, यानी कि ये जो पूरी की पूरी क्लास का इंस्टेंस है, हमें जो ये इंस्टेंस मिलेगा ये किसके थ्रू हम लोग एक्सेस कर सकते हैं, किस नाम से एक्सेस कर सकते हैं बाहर, फाइल इनपुट के नाम से। कुछ भी नाम रख सकते हो आप, एक्स रख दो कि बाहर ही एक्स के नाम से यूज होगा। एक्सपोर्ट कर रहे हैं इस पूरी की पूरी क्लास को टेम्पलेट में हम किसके नाम से, एक्स के नाम से। अभी के लिए फाइल इनपुट ही रखता हूँ मैं इसको। ऐप कंपोनेंट एच टी एम एल में आते हैं, लेकिन इसको यूज़ कैसे करें हम लोग? वहाँ पे एक्सपोर्ट तो हमने कर दिया, लेकिन इसको स्टोर करने के लिए वेरिएबल चाहिए होगा ना। जब तक वेरिएबल ही नहीं होगा तो क्लास का इंस्टेंस कैसे स्टोर करेंगे हम? अब बात ये आएगी कि ये वेरिएबल हम लोग बनाएंगे कैसे इसके अंदर, एच टी एम एल फाइल के अंदर। कोई ये javascript के टाइपस्क्रिप्ट की फाइल तो है नहीं। तो यहाँ पर हमारे पास काम में आता है टेम्पलेट रेफरेंस वेरिएबल। हमें पता है कि हम किसी के ऊपर भी टेम्पलेट रेफरेंस वेरिएबल लगा सकते हैं। By default template reference variable क्या करता है, इसकी जो वैल्यू होती है वो किसके इक्वल होती है, जिसके ऊपर भी आपने लगाया होता है। तो इसकी वैल्यू जो होगी वो इनपुट एलिमेंट को पॉइंट कर रही होगी। अब इंटरेस्टिंग बात यह है कि मैं इसमें कुछ और वैल्यूज भी स्टोर कर सकता हूँ। मैं इक्वल टू कर देता हूँ कि ये वेरिएबल है मेरा फाइल वाला, ठीक है जी। इसके अंदर एक चीज़ स्टोर करनी है, क्या स्टोर करनी है, मैंने कहा फाइल इनपुट को स्टोर करना है। तो टेम्पलेट रेफरेंस वेरिएबल में आप इस तरह से क्या कर सकते हो, वैल्यूज़ को भी सेट कर सकते हो। खास बात क्या है, जो हमने यहाँ पर exportAs लिखा था वही नाम आपका होना चाहिए यहाँ पे, तभी हो सकता है। पर आपको ये भी ध्यान में रखना होगा, exportAs तभी काम करेगा जब आपका Directive अप्लाई हो रखा होगा, क्योंकि इनपुट के ऊपर ये Directive हमारा अप्लाई हो रखा है फाइल इनपुट वाला, तभी ये एक्सपोर्ट हो पा रहा है, ये पूरा का पूरा इंस्टेंस एक्सपोर्ट हो पा रहा है। अगर मैं इसका नाम यहाँ पे कर देता हूँ फाइल कंट्रोल, देन यहाँ पे मुझे ये क्या कह रहा है कि भाई यहाँ पे किसी नाम से भी कोई एक्सपोर्ट नहीं हुआ फाइल इनपुट वाला। क्यों? क्योंकि हमने जो नाम है उसका वो क्या रखा है, फाइल कंट्रोल रखा है। तो यहाँ से हमें ये चीज़ क्लियर हो जाती है कि एक वेरिएबल बना लिया फाइल वाला, जो ये फाइल इनपुट ने एक्सपोर्ट किया हुआ तो खुद को किस नाम से फाइल कंट्रोल को, वो हमने इसके अंदर डाल दिया। अब हमारे पास जो भी पब्लिक प्रॉपर्टीज होंगी इसकी, वो वाली सारी हम एक्सेस कर सकते हैं। प्राइवेट वाली अभी भी नहीं होंगी, सिर्फ पब्लिक वाली जैसे जितनी भी हैं हमारे पास। अब इसी के ऊपर हम लोग क्या करते हैं, यूआई को बनाते हैं कि इमेज अगर है तो इमेज प्रीव्यू दिखाओ, अगर फाइल वाला है तो फाइल का नेम दिखाओ। यहाँ पर एक सेक्शन ले लेते हैं हम लोग और इसको नाम दे देता हूँ प्रीव्यू कंटेनर। इसके अंदर दो सेक्शन लेता हूँ, एक तो है डिव ले लेते हैं जिसका नाम रखेंगे हम लोग इमेज प्रीव्यू, देन एक और होगा हमारे पास डिव, लेकिन उसका नाम रखेंगे हम लोग फाइल प्रीव्यू, ठीक है जी। और ये जो इमेज थी ये उठा के मैं डाल देता हूँ इस डिव के अंदर, और इफ लगाने की यहाँ पे मैं जरूरत अभी है नहीं। सोर्स में मैं क्या कहूँगा, बड़े ध्यान से आप लोग देखना कि ये जो वेरिएबल है इस टेम्पलेट में एक वेरिएबल डिक्लेयर्ड है जिसका नाम क्या है, फाइल। इसको मैं कहूँगा फाइल, और इसके अंदर क्या चीज़ स्टोर है, उस Directive का इंस्टेंस, तो उसकी प्रॉपर्टीज एक्सेस कर सकता हूँ। फाइल डॉट, यहाँ पे मैं कह सकता हूँ फाइल का यूआरएल, और फाइल यूआरएल हम लोगों ने क्योंकि पब्लिक बनाया हुआ था और इसको सेट किया हुआ था, किसके अंदर हम लोगों ने जब भी चेंज इवेंट आता था ये प्रॉपर्टीज हम लोग सेट कर रहे थे, नेम यूआरएल वगैरह। अगर आपको ये समझ नहीं आ रहा है तो एक बार पिछली वीडियो जाके देखें, क्योंकि ये उसी से कनेक्टेड हमारे पास चीज़ें हैं। लेकिन अगर आप एक ओवरव्यू लेना चाहते हैं तब भी चलेगा। अब यहाँ पर ऑल्ट में हम दे सकते हैं कि इन केस अगर सही से यूआरएल नहीं बना तो मैं क्या करता हूँ, फाइल का जो फाइल नेम है हमारा वो यूज़ कर लूँगा। और जो नीचे वाली डिव है इसमें हमें जो फाइल का प्रीव्यू दिखाना है, इसमें कुछ नहीं करना, सिर्फ मैं कहूँगा फाइल जो है उस फाइल का नेम ही मुझे दिखाना है।
ये वाली जो चीज़ है कब काम करनी है, अब इसके ऊपर लगा देंगे हम लोग N G if. N G if अगर जो मेरी फाइल थी वो इज़ इमेज थी तभी मुझे ये काम करना है, तभी एक्सेस करना है ये सब चीज़। इधर एल्स ही ले लेते हैं हम लोग, एल्स की फाइल प्रीव्यू, ये ठीक रहेगा। इसको मैं पूरा का पूरा एन जी टेम्पलेट में डाल देता हूँ और इस एन जी टेम्पलेट का जो नाम रहेगा वो रहेगा फाइल प्रीव्यू। अब इसकी थोड़ी सी एस एस भी लिख लेते हैं हम लोग ताकि दिखा पाए सही से यू आई में। आ जाते हैं हम लोग कहाँ पर, सी एस एस में। ये हाइड वाली तो हमने पिछली वीडियो में बनाई थी क्योंकि उसी के कारण वो जो हमारा इनपुट था वो हाइड हो जा रहा था। प्रीव्यू कंटेनर की सी एस एस लिख लेते हैं। अब इसके बाद इमेज प्रीव्यू की सी एस एस लिख लेते हैं। ये हमारी इमेज प्रीव्यू की सी एस एस हो गई, उसके अंदर इमेज टैग ही होगा तो विड्थ हाइट दे देना। बेसिक से सी एस एस लिख रहा हूँ, ज़्यादा कुछ खास कर नहीं रहा। फाइल प्रीव्यू की भी लिख लेते हैं सी एस एस। ये फाइल प्रीव्यू की भी हमारे पास सी एस एस मैंने लिख दी है। एच टी एम एल में आते हैं। अब यहाँ पर ये वाली सारा जो सेक्शन है कब दिखेगा हमारे पास, जब एक्चुअल में कोई वैल्यू होगी तभी तो हम दिखाएंगे ना, प्रीव्यू दिखाना इमेज का या फिर फाइल का वो दिखाना। चेंज और रिमूव वाले भी तभी लगाने हैं जब हमारे पास एक्चुअल में कोई फाइल होगी, वैलिड फाइल होनी चाहिए। तो यहाँ पर मैं लगाता हूँ इसके टॉप पे N G if equal to file dot value की अगर फाइल में क्या है, एक वैल्यू है, एक्चुअल में कुछ उसके अंदर है, ब्लैंक नहीं है, कुछ तो है, तभी ये सारे ऑप्शंस हमें काम में आएंगे। अब बटन बनाने हैं वो दोनों बटन भी बना लेते हैं हम लोग। ये चेंज और रिमूव मैंने यहाँ पे बटन भी बना दिए हैं। अब रिमूव के लिए हम लोग क्या करते हैं, फंक्शनैलिटी बनाते हैं कि क्लिक पे हमें क्या करना है, जो फाइल हमारा Directive है क्योंकि एक्सपोर्ट हो रखा है उसके किसी फंक्शन को कॉल करना है, जैसे कि रिमूव फाइल वाले को। और यहाँ ऊपर वाला भी बना ही लेते हैं कि क्लिक करने पे हमें किस फंक्शन को कॉल करना है, फाइल ट्रिगर चेंज की भाई हाइड हो चुका होगा ना वो इनपुट, तो दोबारा से उस पर से ट्रिगर करवाओ कुछ चीज़ सिलेक्शन के लिए। अभी दोनों methods हम लोग क्या करते हैं, बनाते हैं फाइल इनपुट Directive में। ट्रिगर चेंज दिस डॉट, यहाँ पे मैं कहूँगा इनपुट रेफरेंस डॉट क्लिक, तो हमने क्या किया, एक्सप्रेसली कॉल करवा दिया क्लिक को, तो वो ट्रिगर हो जाएगा चेंज वाला। और दूसरा हमें बनाना है रिमूव वाला फाइल का, तो पब्लिक रिमूव फाइल, देन इसके बाद दिस डॉट मैं क्लीन मेथड को कॉल कर दूंगा इसके अंदर, क्योंकि क्लीन हमारा प्राइवेट था और क्लीन वाले में क्या हो रहा है, सारी चीज़ें वो हटा देगा उसके ऊपर से। यहाँ पे एरर आ रहा है ट्रिगर चेंज, ओके हमने यहाँ पे टाइपो मिस्टेक कर दी, तो ट्रिगर चेंज अब सही है हमारा, हो गया सारा काम। तो हमारा सारी चीज़ यहाँ पे बन गई। एक बार इसका देखते हैं आउटपुट कैसे आ रहा है। जैसे ही करता हूँ चूज फाइल, अगर इमेज होगी हमारे पास तो इमेज दिख जाएगी, चेंज और रिमूव के हमारे पास ये बटन्स आ रहे हैं। चेंज करता हूँ तो चेंज भी हो रहा है, रिमूव करता हूँ तो रिमूव भी हो रहा है। अब लेते हैं कि फाइल, उसका क्या दिखाना चाहिए, इसको नाम दिखाना चाहिए। चेंज और रिमूव के फिर से हमारे पास ये आ रहे हैं ऑप्शन, रिमूव करता हूँ हट जाती है, और रिस्ट्रिक्शंस तो अप्लाई हो ही रखेंगे, अगर कोई दूसरी वो करता हूँ तो वो कहता है माइम टाइप नॉट अलाउड, और साइज वाली भी। तो यहाँ पे आपने सीखा कि exportAs जो प्रॉपर्टी होती है वो कितनी काम की होती है, उससे आपकी पूरी की पूरी जो क्लास का इंस्टेंस है वो आपको एक्सेसिबल हो जाता है आपकी टेम्पलेट के अंदर।
टीएस के अंदर नहीं, टेम्पलेट के अंदर यहाँ पे एक्सेसिबल होता है, फिर आप सारा काम यहाँ पे कर सकते हो। चाहता तो मैं यहाँ से भी कर सकता था कि ऑन फाइल चेंज इवेंट जब आ रहा है, इवेंट में हमें पता है फाइल भी मिल रही है, यूआरएल भी मिल रहा है, तो मैं कुछ यहाँ पे टीएस में कोड कोड लिखता वैसा, और फिर कि अगर इमेज है तो ये करो वो करो। बट मैंने वो काम वहाँ ना करके सारा का सारा exportAs प्रॉपर्टी की मदद से क्या किया करके आपको दिखाया। देखिए अब एक और चीज़ पे हम लोग डिस्कशन करते हैं कि बहुत सारे Directive ऐसे होते हैं जो आप एक्सपोर्ट नहीं करते हो। यहाँ तो मैंने exportAs प्रॉपर्टी आपको दिखाई, लेकिन मान लीजिए कि आपके पास ये फंक्शंस तो हों, ये वाले पब्लिक फंक्शन हो, प्रॉपर्टीज़ हो, लेकिन एक्सपोर्ट ना किया हो, तो यहाँ पे तो आप टेम्पलेट में फिर इस्तेमाल ही नहीं कर सकते ना। तो उस केस में मैं कैसे इन फंक्शंस को कॉल करूँगा, तो उसके लिए यहाँ पे हम आते हैं टीएस फाइल के अंदर। कह सकता हूँ मैं ViewChild की मदद से, ViewChild के ऊपर भी मैंने वीडियो बना रखी है, आप जाके जरूर चेक करें, आई बटन पे क्लिक कर सकते हैं या फिर डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। मैं कहता हूँ कि ViewChild की मेरे एक चाइल्ड है जिसके ऊपर ये Directive लगा हुआ है, file input directive of course लगा हुआ है, उसका रेफरेंस लेना है मुझे। मैं यहाँ पे कह देता हूँ इनपुट Directive, ठीक है जी। और ये किस तरह का होगा, फाइल इनपुट Directive. ये फाइल इनपुट Directive मैंने इसमें से बुला लिया है, इसको Directive वाली फाइल थी। ViewChild को भी हम लोग क्या करते हैं, इंपोर्ट कर लेते हैं angular कोर में से। अब यहाँ पे क्या कर सकते थे हम लोग, अगर ये एक्सपोर्ट ना हो रहा होता इन केस, तो मैं करता input directive dot trigger change, input directive dot remove file. अभी भी सेम वही काम करता, चूज फाइल करते हम लोग, चेंज हो रहा है तो चेंज कर सकते हैं यहाँ पे हम लोग, रिमूव करना चाहें तो रिमूव भी कर सकते हैं। सेम वही सारी चीज़ अभी भी हो रही है, बस हमने क्या किया है, ViewChild की मदद से उसको एक्सेस किया, उसकी प्रॉपर्टीज़ को एक्सेस किया। तो ये भी एक तरीका है, आप ऐसे भी कर सकते थे, बट मैंने यहाँ पे आपको exportAs का यूज़ समझाया कि कैसे exportAs का यूज़ कर सकते हो आप। बहुत ही अंडररेटेड सा ये टॉपिक है, लेकिन काम का बहुत ज़्यादा है, बहुत कम लोग इसके बारे में जानते हैं, लेकिन काफ़ी आपको ये फैसिलिटी दे देता है। आई होप कि आपको ये वाली वीडियो और Attribute Directives की पिछली जो वीडियोज़ हैं वो पसंद आई होंगी। तो वीडियो को लाइक करते हुए जरूर जाना, चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें। इस तरह का कंटेंट जो है बहुत रेयरली हमें मिलता है। बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको नोटिफिकेशन भी आ जाए। कमेंट में आप अपने विचार लिखते हुए जाएं, फीडबैक आप मुझे दें। डिस्कॉर्ड पे आप हमारी कम्युनिटी को ज्वाइन कर सकते हैं, डिस्कशंस के लिए मैं वहाँ पे आपको मिल जाऊंगा। आप मुझे फॉलो भी कर सकते हैं ट्विटर पर। मैं मिलता हूँ जल्दी आपसे नेक्स्ट वीडियो। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।